नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। हम लोग एक सीरीज देख रहे हैं स्पीडी के सामान्य अध्ययन के ब्रह्मास्त्र बुक में दिया हुआ टेस्ट पेपर। आज का टेस्ट पेपर है पचपन एवं छप्पन। तो आइए शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला प्रश्न है कि ध्रुवीय क्षेत्र में चलने वाली बर्फ की आंधी को क्या कहते हैं? ध्रुवीय क्षेत्र में चलने वाली बर्फ की आंधी को क्या कहते हैं? और इसका आंसर हो जाएगा बी, ब्लिजर्ड कहते हैं। कोलाला नामक जानवर कहाँ पाया जाता है? कोलाला नामक जानवर कहाँ पाया जाता है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, ऑस्ट्रेलिया में। अगला प्रश्न है कि मनुष्यों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? मनुष्यों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? सही जवाब हो जाएगा सी, तांबा का। एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी कौन सा है? और इसका सही आंसर हो जाएगा सी, एकांगुआ है, एकांगुआ है। ताजमहल को बनाने वाला वास्तुकार का नाम क्या था? ताजमहल को बनाने वाला वास्तुकार का नाम क्या था? सही जवाब हो जाएगा बी, उस्ताद अब्दुल हमीद लाहौरी, उस्ताद अब्दुल हमीद लाहौरी। करो या मरो का नारा किसने दिया था? करो या मरो का नारा किसने दिया था? आंसर हो जाएगा डी, महात्मा गांधी। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, एशिया है। अगला है, भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? भारत के स्वतंत्रता प्राप्ति के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? आंसर हो जाएगा ए, क्लीमेंट एटली है। जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? जमशेदपुर किस नदी के तट पर स्थित है? आंसर हो जाएगा ए, स्वर्णरेखा नदी के तट पे है। राष्ट्रीय साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? राष्ट्रीय साक्षरता दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा सी, आठ सितंबर को। महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी? महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता की उपाधि किसने दी? और इसका आंसर हो जाएगा बी, सुभाष चंद्र बोस। फतेहपुर सीकरी नगर को बनाने वाला वास्तुकार कौन था? फतेहपुर सीकरी नगर को बनाने वाला वास्तुकार कौन था? और इसका आंसर हो जाएगा सी, बहाउद्दीन। देश की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? और इसका सही आंसर हो जाएगा ए, किरण बेदी। देश की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी? तो किरण बेदी। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जजों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितनी है? भारतीय सर्वोच्च न्यायालय के जजों की सेवानिवृत्ति की आयु सीमा कितनी है? आंसर हो जाएगा सी, पैंसठ वर्ष। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? इसका आंसर हो जाएगा बी, अट्ठासी सौ पचास मीटर। राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने प्रदान की? राजेंद्र प्रसाद को देश रत्न की उपाधि किसने प्रदान की? और इसका आंसर हो जाएगा डी, महात्मा गांधी। रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट क्या है? रासायनिक यौगिक का सबसे छोटा संभावी यूनिट क्या है? और इसका आंसर हो जाएगा ए, अणु। राज्यसभा की मीटिंग का संचालन कौन करता है? आंसर हो जाएगा बी, उपराष्ट्रपति। राज्यसभा की मीटिंग का संचालन कौन करता है? तो उपराष्ट्रपति। भारत का लौह पुरुष किसे कहा जाता है? लौह पुरुष किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा सी, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। किस राज्य में सर्वप्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री का चयन हुआ? आंसर हो जाएगा सी, उड़ीसा।
महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने किस वर्ष की? महात्मा गांधी की हत्या नाथूराम गोडसे ने किस वर्ष की? आंसर हो जाएगा ए, 30 जनवरी 1948 को। सबसे पुरानी जैन लिपि को क्या कहा जाता है? आंसर हो जाएगा डी, 12 अंक। सबसे पुरानी जैन लिपि को 12 अंक कहा जाता है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? आंसर हो जाएगा बी, ग्रीनलैंड। दाचीग्राम अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? दाचीग्राम अभ्यारण्य किस राज्य में? सही जवाब हो जाएगा सी, जम्मू कश्मीर में। चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? चिपको आंदोलन का संबंध किससे है? आंसर हो जाएगा ए, वन संरक्षण से है। घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? घाना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? आंसर हो जाएगा बी, राजस्थान में। संगम साहित्य की रचना किस भाषा में की गई? संगम साहित्य की रचना किस भाषा में की गई? और इसका आंसर हो जाएगा सी, तमिल में। कुकिंग गैस में ब्यूटेन की मात्रा कितनी होती है? और इसका आंसर हो जाएगा डी, 90% होता है। किस अम्ल के कारण दूध में खट्टापन होता है? किस अम्ल के कारण दूध में खट्टापन होता है? आंसर हो जाएगा ए, लैक्टिक अम्ल। अगला है राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी? इसका आंसर हो जाएगा बी, अकबर द्वितीय ने। लुम्बिनी का संबंध किस धर्म से है? लुम्बिनी का संबंध किस धर्म से है? सही जवाब हो जाएगा बी, बौद्ध धर्म से। भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ए, लॉर्ड मैकाले को। लॉर्ड मैकाले को। संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? आंसर हो जाएगा ए, प्रशांत महासागर। चार मीनार को किसने बनवाया था? चार मीनार को किसने बनवाया था? आंसर हो जाएगा सी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। मोहम्मद कुली कुतुब शाह। आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? आरबीआई के प्रथम भारतीय गवर्नर कौन थे? तो आंसर हो जाएगा ए, सी डी देशमुख। गुरुदेव की उपाधि किसे प्रदान की गई? गुरुदेव की उपाधि किसे प्रदान की गई? आंसर हो जाएगा सी, रविन्द्रनाथ टैगोर को। सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? सबसे अधिक उपजाऊ मिट्टी कौन सी है? आंसर हो जाएगा डी, जलोढ़ मिट्टी। कलकत्ता नगर की स्थापना किसने की? कलकत्ता नगर की स्थापना किसने की? आंसर हो जाएगा ए, जॉब चार्नॉक ने। किसने मोहम्मद जिन्ना को कायदे आजम की उपाधि दी? कायदे आजम की उपाधि मोहम्मद जिन्ना को किसने दी? आंसर हो जाएगा ए, महात्मा गांधी। नेक्स्ट है अगले टेस्ट पेपर का पहला प्रश्न, उत्तर रामचरित की रचना किसने की? उत्तर रामचरित की रचना किसने की? आंसर हो जाएगा सी, भवभूति। कुकी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? कुकी जनजाति का संबंध किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा ए, मणिपुर से है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब की गई? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब की गई? आंसर हो जाएगा सी, 24 अक्टूबर 1945 को। आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? आधुनिक भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा बी, अलेक्जेंडर वॉन हम्बोल्ट का। आर्थिक और सामाजिक योजना का विषय किस सूची के अंतर्गत आता है? आर्थिक और सामाजिक योजना का विषय किस सूची के अंतर्गत आता है? आंसर हो जाएगा सी, समवर्ती सूची। किस ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है? आंसर हो जाएगा डी, शुक्र ग्रह पर सूर्य पश्चिम में उगता है। महावीर का जन्म कब हुआ था? महावीर का जन्म कब हुआ था? आंसर हो जाएगा बी 540 ईसा पूर्व। सहरिया जनजाति का संबंध किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा डी राजस्थान से। संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे? आंसर हो जाएगा ए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? आंसर हो जाएगा डी, आंसर हो जाएगा सॉरी सी एक दिसंबर को। विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है एड्स एक दिसंबर को। अगला है, संविधान के किस भाग को सामाजिक आर्थिक न्याय का उल्लेख है? संविधान के किस भाग में सामाजिक आर्थिक न्याय का उल्लेख है? आंसर हो जाएगा डी भाग फोर। भारत में नागरिक सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? नागरिक सेवा का जन्मदाता किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा ए लॉर्ड कॉर्नवालिस को। अगला है, माई म्यूजिक माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? माई म्यूजिक माई लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा सी पंडित रविशंकर। भारत में सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? सर्वाधिक गन्ना उत्पादक राज्य कौन सा है? आंसर हो जाएगा बी उत्तर प्रदेश। गोपाल कृष्ण गोखले किनके राजनीतिक गुरु थे? गोपाल कृष्ण गोखले किनके राजनीतिक गुरु थे? आंसर हो जाएगा बी महात्मा गांधी के। नेक्स्ट है, पार्लियामेंट की जननी किसे कहा जाता है? पार्लियामेंट का जननी किसे कहा जाता है? सही जवाब हो जाएगा डी ब्रिटेन को। पुर्तगालियों ने गोवा पर से अपना अधिकार कब समाप्त किया? पुर्तगालियों ने गोवा पर से अपना अधिकार कब समाप्त किया? आंसर हो जाएगा डी उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में। पंचायती राज अधिनियम का प्रावधान भारतीय संविधान के किस भाग में है? आंसर हो जाएगा बी भाग नौ में। फसलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? सही जवाब हो जाएगा ए एग्रोनॉमी। फसलों के अध्ययन को कहा जाता है एग्रोनॉमी। भारत रत्न में सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? भारत रत्न से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है? आंसर हो जाएगा B doctor S Radhakrishnan. Kashi में कैलाश मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? काशी में कैलाश मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? आंसर हो जाएगा ए नरसिंह वर्मन सेकेंड ने। सुभाष चंद्र बोस के गुरु का क्या नाम था? सही जवाब हो जाएगा सी चितरंजन दास। सुभाष चंद्र बोस के गुरु का नाम था चितरंजन दास। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? आंसर हो जाएगा बी कैनबरा। एशियन ड्रामा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? एशियन ड्रामा नामक पुस्तक के लेखक कौन है? आंसर हो जाएगा ए गुरनार मिर्डल। प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? प्रांतीय संविधान समिति का अध्यक्ष किसे बनाया गया था? आंसर हो जाएगा डी वल्लभ भाई पटेल को। शिवाजी के राजनीतिक गुरु का नाम क्या था? शिवाजी के राजनीतिक गुरु का नाम क्या था? आंसर हो जाएगा बी दादोजी कोंडदेव। दादोजी कोंडदेव थे शिवाजी के राजनीतिक गुरु। शिवाजी के राजनीतिक गुरु दादाजी कोंडदेव थे। नागालैंड को भारतीय राज्य में कब सम्मिलित किया गया? और इसका आंसर हो जाएगा सी उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में। किस स्थान पर उच्च ज्वार भाटाओं में कितने समय का अंतराल होता है? किसी स्थान पर उच्च ज्वार भाटाओं में कितने समय का अंतराल होता है? आंसर हो जाएगा सी बारह घंटे छब्बीस मिनट का। प्रथम ओलंपिक खेल का आयोजन किस वर्ष हुआ था? प्रथम ओलंपिक खेल का आयोजन किस वर्ष हुआ? आंसर हो जाएगा ए सत्रह सौ छिहत्तर ईस्वी में। मालप्रभा परियोजना का संबंध किस राज्य से है? आंसर हो जाएगा बी कर्नाटक से। मालप्रभा परियोजना का संबंध कर्नाटक राज्य से। भारत में आधुनिक चित्रकला का जन्मदाता किसे कहा जाता है? भारत में आधुनिक चित्रकला का जन्मदाता किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा डी कोई नहीं। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री पेरम्बूर किस राज्य में स्थित है? सही जवाब हो जाएगा सी, तमिलनाडु में है। भारत का सबसे पहला तारामंडल कहाँ अवस्थित है? आंसर हो जाएगा बी, कोलकाता में। रूसी क्रांति का जनक किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा डी, निकोलई लेनिन को। रक्तचाप को मापने का यंत्र क्या कहलाता है? रक्तचाप को मापने का यंत्र क्या कहलाता है? आंसर हो जाएगा बी, स्फिग्मोमैनोमीटर। भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे कहा जाता है? आंसर हो जाएगा सी, राजा राम मोहन राय को। ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? ग्रेशम का नियम किससे संबंधित है? आंसर हो जाएगा ए, मुद्रा के प्रचलन से। ग्रेशम का नियम संबंधित है मुद्रा के प्रचलन से। तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर को किसने बनवाया था? तंजौर के बृहदेश्वर मंदिर को किसने बनवाया था? और इसका आंसर हो जाएगा बी, राजराज प्रथम ने। यह था स्पीडी के सामान्य अध्ययन के ब्रह्मास्त्र बुक में दिया हुआ टेस्ट पेपर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा। धन्यवाद।